हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने चैनल मनी गुरुजी पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले आईपीएल 2022 के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में, जो कि काफ़ी शानदार मुकाबला खेला जाने वाला है Lucknow super giants versus Delhi Capitals के बीच में। फ्रेंड्स, ये जो मुकाबला खेला जाने वाला है वो होने वाला है सात अप्रैल को शाम को साढ़े सात बजे से, यानी कि आज शाम को साढ़े सात बजे से D Y Patil sports stadium Mumbai के ग्राउंड पर यह मुकाबला खेला जाएगा। उससे पहले फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो हमें टेलीग्राम पर जरूर से फॉलो कर लीजिएगा। टेलीग्राम की लिंक आपको मिलेगी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। टेलीग्राम है मनी गुरुजी के नाम से, लेकिन आपको ज्वाइन करना है ओनली लिंक से, जो कि मैंने दी है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो आप सभी को बता दूं, इस वीडियो में हम बात करेंगे ओनली ग्रैंड लीग टीम के बारे में, ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन के बारे में, और फ्रेंड्स कौन कौन से बदलाव आज आपको देखने को मिलेंगे, क्या आज के मैच में डेविड वार्नर खेलने वाले, क्या आज के मैच में एनरी नॉर्किया खेलने वाले, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहिएगा। चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मनी गुरुजी स्पेशल फैक्ट के बारे में, फिर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन हम बना सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स पहले जो न्यूज़ निकल कर आ रही है वो आ रही है डेविड वार्नर और नॉर्किया को लेकर, दोनों ही अवेलेबल है इस गेम के लिए, तो जाहिर सी बात है इस मैच में आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। वहीं पर मिच मार्श की बात करूँ तो ये इस गेम को मिस करेंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट थी, जैसा कि वार्नर और नॉर्किया इस मैच में खेल सकते हैं। टॉस के बाद देखेंगे क्या खेलते हैं या नहीं खेलते, फिलहाल हाई चांस है दोनों इस मैच में खेल सकते हैं। टीम परफॉर्मेंस की बात करूँ तो सबसे पहला नाम आता है लखनऊ का। तो लखनऊ की टीम ने अभी तक इस मुकाबले में तीन मुकाबले खेले हैं, दो जीते हैं, एक हारे। वहीं पर दिल्ली की टीम ने दो मुकाबले खेले हैं, एक जीते हैं और एक हारे हैं। तो ये तो हुई टीम परफॉर्मेंस की बात। अगर मैं बात करूँ प्लेयर परफॉर्मेंस की, तो प्लेयर परफॉर्मेंस में भी आप देख लीजिए केएल राहुल जब भी खेलते हैं दिल्ली कैपिटल के सामने बारह मैचों में दो सौ बहत्तर रन बनाकर आ रहे हैं, वो भी अड़तीस की एवरेज से। फिर हम बात करें in the team of Delhi Capital, Delhi Capital की टीम में आप देखोगे डेविड वार्नर, ऋषभ पंत, अक्षर पटेल तीनों लेफ्ट हैंडर है, तो इनके सामने जो राइट आर्म स्पिनर होंगे वो होंगे रवि बिश्नोई। हालांकि पार्ट टाइम पार्ट टाइम स्पिनर भी है दीपक हुड्डा। तो ये जो स्पिनर है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस मैच में हो सकते हैं, इस बात को आप जरूर से ध्यान में रखकर चलिएगा। फिर हम बात कर लेते हैं कुछ और प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में। अगर डेविड वार्नर की मैं बात करूँ, जब भी खेलते हैं रवि बिश्नोई के सामने चार बॉलें ही खेली है, पाँच रन बनाए हैं और दो बार आउट हो चुके, तो ये प्लेयर बैटल हमें देखने लायक होगा। साथ ही साथ हम बात करें क्विंटन डिकॉक की, तो जब भी दिल्ली के सामने ही खेलते हैं नौ मैचों में दो सौ चालीस रन बनाकर आ रहे हैं, वो भी चौंतीस की एवरेज से। अब बात आती है, एक बार फिर से मैं आपको बता दूं कि डेविड वार्नर जब भी नॉर्किया की गेंद पर खेल नॉर्किया की गेंद खेलते हैं, चार मैचों चार गेंदें खेली है, पाँच रन बनाए हैं और दो बार आउट कर चुके हैं, तो ग्रैंड लीग में आप डेविड वार्नर को जरूर से ड्रॉप कर दीजिएगा, क्योंकि अगर डेविड वार्नर आउट हो गए तो आपको अच्छा खासा वोन भी करवा सकते हैं, क्योंकि आज के मैच में मोस्टली लोगों के ये कैप्टन भी होने वाले हैं। फिर हम बात करें थोड़े से रिस्की प्लेयर के बारे में, अगर वो चल गए तो आपको ग्रैंड लीग तक वोन करवा सकते हैं। इवन लुइस जब भी खेलते हैं मुस्तफिजुर रहमान की गेंदें पंद्रह गेंदों पर उन्नीस रन बना है, लेकिन तीन बार आउट भी कर चुके हैं इवन लुइस को, तो जाहिर सी बात है इन्हें भी आप कहीं ना कहीं ग्रैंड लीग में ड्रॉप कर सकते हैं। फिर क्विंटन डिकॉक की बात करें, क्विंटन डिकॉक भी जब खेलते हैं मुस्तफिजुर रहमान के सामने छत्तीस गेंदों में बाईस रन बनाए हैं और दो बार आउट कर चुके हैं, तो मुस्तफिजुर रहमान कैप्टन जरूर बना दीजिए अपनी एक टीम में। फिर हम बात कर ले यहाँ से आवेश खान की, तो भैया आवेश खान जो है वो दिल्ली टीम के पुरानी जो दिल्ली दिल्ली टीम थी उसके खिलाड़ी थे, लेकिन फिलहाल अभी टीम चेंज हो गई, तो आवेश खान अच्छी तरह से जानते हैं दिल्ली टीम की स्ट्रेंथ क्या है और उनकी वीकनेस क्या है। <clears throat> तो दिल्ली आवेश खान बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस मैच में हो सकते हैं। अब बात करें पिच रिपोर्ट के बारे में, तो वैसे तो मैं आपको कहूँगा कि एक पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल विकेट है, लेकिन रिसेंटली जो मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं आईपीएल के, उसके अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूँ तो आप देखोगे दो सौ पाँच, दो सौ आठ रन बने हैं, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ बत्तीस रन बने हैं, एक सौ तिरानवे, एक सौ सत्तर रन बने, तो स्कोर यहाँ पर मतलब एक सौ साठ से ऊपर का ही हमें देखने को मिला है। फिर एक और मैच आप देख लीजिए, उसमें एक सौ उनसत्तर और एक सौ सत्तावन का स्कोर बनाए, तो मान के चल सकते हैं एक बार फिर से अच्छा स्कोर यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। अगर मैं रिकॉर्ड के आधार पर बात करूँ तो आप रिकॉर्ड भी देख लीजिए, अभी तक इस ग्राउंड पर ग्यारह मुकाबले हुए, इसमें से तीन पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते, आठ मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते। तो पंजाब किंग हाईएस्ट बनाया यहाँ पर दो सौ आठ का, और पंजाब किंग की टीम ने ही लोवेस्ट बनाया यहाँ पर एक सौ बारह रन का। फिर स्कोरिंग पैटर्न देख लेते हैं जिससे और भी क्लियर हो जाता है आखिर कितने रन यहाँ पर बन सकते हैं। डेढ़ सौ से कम बने हैं छः बार, जो कि आईपीएल से पहले का रिकॉर्ड है। अब बात करें आईपीएल अभी जो हुआ है एक सौ पचास से एक सौ उनसत्तर के बीच में दो बार बने हैं, एक सौ सत्तर से एक सौ उन्नबे के बीच एक बार बने और एक सौ नब्बे से ऊपर दो बार बने। फिलहाल जो रेंज चल रही है वो इस रेंज में रन बन रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा एक सौ साठ प्लस स्कोर हमें ईजिली यहाँ पर देखने को मिल सकता है। बात कर ले दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। सबसे पहले जान ले लखनऊ की टीम से, तो केएल राहुल है, क्विंटन डिकॉक है, इवन लुइस है, मनीष पांडे है, Deepak Hooda, Ayush Badoni, Krunal Pandya, Jason Holder, Andrew Tye, Ravi Bishnoi और आवेश खान। तो कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिल सकती है लखनऊ की टीम। कोई भी चेंजेस होगा मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा, लेकिन ध्यान ये रखना टेलीग्राम ओनली लिंक से ज्वाइन करना, जो कि मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दी है। दिल्ली कैपिटल टीम से मैं बात करूं तो दिल्ली कैपिटल से टीम से पृथ्वी शॉ के साथ में इस मैच में डेविड वार्नर ओपन कर सकते हैं। डेविड वार्नर अवेलेबल है सिलेक्शन के लिए, तो जाहिर सी बात है अगर डेविड वार्नर खेलेंगे तो टीम साइफर्ट बाहर बैठ सकते हैं इस मैच में। तो फ्रेंड्स पृथ्वी शॉ, डेविड वार्नर, फिर मनदीप सिंह, फिर आप देखोगे ऋषभ पंत, ललित यादव, रोवमैन पॉवेल, अक्षर पटेल, शार्दुल ठाकुर, खलील अहमद, कुलदीप यादव और आप देखोगे मुस्तफिजुर रहमान। तो कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिल सकती है दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। चलिए फ्रेंड्स अब हम देख लेते हैं ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन के किस तरह से अगर आप फैंटेसी में ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो किस तरह से आप ग्रैंड लीग बना सकते हो, कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले और किस तरह से आपको कैप्टन वाइस कैप्टन को रोटेट करना है। उससे पहले फिर से याद दिला दूँ, वीडियो को लाइक करना ना भूले और साथ ही साथ टेलीग्राम से जुड़ जाइए। टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी। देख लेते हैं टीम के कॉम्बिनेशन। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो आप जो ये ऐप देख रहे हो, आप जो ये इंटरफेस देख रहे हो वो देख रहे हो आप फैन टू प्ले ऐप। अगर आपने अभी तक फैन टू प्ले ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो फैन टू प्ले ऐप की लिंक आपको मिलेगी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार जरूर से डाउनलोड कर लीजिएगा। आज इस मैच में बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री आपको मिल रही है, फ्री गिव अवे आपको मिल रहा है, फ्री में रोजाना आपको यहाँ पर खेलने को मिल रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर हंड्रेड परसेंट बोनस लीग भी चलती रहती है और ग्रैंड लीग में पच्चीस परसेंट तक आप बोनस भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। और जो कॉन्टेस्ट बनाए गए हैं उनमें मतलब जो स्मॉल लीग के कॉन्टेस्ट है उसमें भी आप बोनस को कहीं ना कहीं यूज़ कर सकते हो। तो बहुत अच्छा ऐप है fan to play app, link video के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डाउनलोड करके जरूर से ट्राई कर लीजिएगा।
अब फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक एक कॉम्बिनेशन को देखूंगा किस तरह से हम कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। यहाँ पर मैं ऐप पर नहीं बताऊंगा, लेकिन डायरेक्टली हम यहाँ पर कॉम्बिनेशन को देखेंगे। तो फैन टू प्ले ऐप की जो मेरी फर्स्ट टीम होगी तो देख सकते हो कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। K L Rahul, Quinton de Kock, Evin Lewis तीनों ही मेन बल्लेबाजों को मैंने लिया है। डेविड वार्नर, पृथ्वी शॉ और ऋषभ पंत तीनों ही मेन बल्लेबाज। तो छह मेन बल्लेबाज आ गए दोनों ही टीमों से। फिर आप देखोगे एंड्रू टाई, आवेश खान और जेसन होल्डर तीनों ही मेन गेंदबाज, मुस्तफिजुर रहमान और नोरकिया दोनों ही मेन गेंदबाज। तो एक परफेक्ट टीम मुझे नजर आती है। हालांकि ये ग्रैंड लीग के साथ ये टीम आप स्मॉल लीग में भी यूज़ कर सकते हो। अब फ्रेंड्स पहले तो मैं आपको बता दूँ, इस वीडियो में मैं आपको पाँच कॉम्बिनेशन बताऊंगा टीम का, लेकिन उन पाँच कॉम्बिनेशन से आप पंद्रह से बीस टीम ईजिली बना सकते हो। टीम आपको सेम रखनी है, आपको क्या करना है, आपको only captain vice captain change करने हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन आप कैसे कैसे चेंज कर सकते हो, जैसे कि एक टीम में मैंने के एल राहुल और क्विंटन डिकॉक को कैप्टन किया, एक टीम में आप मुस्तफिजुर रहमान, एनरिक नॉर्किया को कैप्टन वाइस कैप्टन कर लीजिए, एक टीम में आप जेसन होल्डर, एंड्रू टाई को कैप्टन वाइस कैप्टन कर लीजिए, एक टीम में आप यहाँ पर डेविड वार्नर, इवन लुइस को कैप्टन वाइस कैप्टन कर लीजिए। तो इस तरह से आप चार पाँच से पाँच कॉम्बिनेशन एक टीम से ईजिली बना सकते हो। दूसरी टीम देख लेते हैं जो सेकंड सेकंड टीम आपको देखने को मिलेगी, उसमें आप देखोगे मैंने क्या किया है, K L Rahul, Quinton de Kock, Evin Lewis पर मैंने ज़्यादा भरोसा किया है। फिर पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर मेरी टीम में आ जाते हैं। अब यहाँ पर मैंने कुणाल पंड्या को लिया क्योंकि बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों से कंट्रीब्यूट करते हैं। फिर जेसन होल्डर, आवेश खान, कुलदीप यादव मैंने यहाँ पर लिया है, फिर एंड्री नोरकिया और मैंने यहाँ से लिया मुस्तफिजुर रहमान। तो इस टीम में क्या चेंजेस आपको देखने को मिला है, यहाँ पर मैंने कुणाल पंड्या और कुलदीप यादव पर भरोसा किया क्योंकि दोनों ही विकेट टेकिंग गेंदबाज है। हालांकि कुणाल पंड्या भी अच्छे विकेट चटका रहा है, इस बात को भी आपको ध्यान में रखकर चलना है। अब नंबर तीन कॉम्बिनेशन देख लेते हैं। तीसरा जो कॉम्बिनेशन है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा। इसमें मैंने K L Rahul, Quinton de Kock, Evin Lewis, Manish Pandey चारों को लिया है। जेसन होल्डर, आवेश खान और रवि बिश्नोई मेरी टीम में आ जाते। वहीं पर कुलदीप यादव, नोरकिया और मुस्तफिजुर रहमान मेरी टीम में आ जाते। कैप्टन वाइस कैप्टन आपको आपकी इच्छा से बनाने, चेंजेस आप कर सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन आप चाहें तो फिक्स भी रख सकते हो, क्योंकि इस मैच में जितना कम कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करोगे उतना ज़्यादा बेटर रहेगा। या तो आप एक तरफा जीतोगे या जो पैसा वो वापस भी आ सकता है ग्रैंड लीग में। ये है नंबर तीन का कॉम्बिनेशन। नंबर फोर की मैं बात करूँ तो थोड़ा सा हटके कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा नंबर फोर का। अब नंबर फोर के कॉम्बिनेशन मैंने क्या किया है, Quinton de Kock, Lokesh Rahul, Rishabh Pant, Prithvi Shaw, David Warner और यहाँ पर मैंने लिया दीपक हुड्डा और कुणाल पंड्या दोनों को, क्योंकि काफ़ी बार हमने देखा है कि इन दोनों से ज़्यादा गेंदबाजी करवाई जाती है और इन दोनों को लोग अवॉइड कर रहे हैं। अगर ये दोनों चल गए, दीपक हुड्डा और कुणाल पंड्या बल्लेबाजी से भी कंट्रीब्यूट करते हैं और गेंदबाजी से भी, तो कहीं ना कहीं दोनों अच्छे पॉइंट देकर जा सकते हैं। फिर होल्डर को मैंने लिया है आवेश खान, मुस्तफिजुर रहमान और नोरकिया मेरी टीम में आ जाते हैं। एक परफेक्ट टीम मुझे नजर आती है। तो टीम फोर का कॉम्बिनेशन मेरा कुछ इस प्रकार देखने को मिलेगा। हालांकि फिर से बता दूं, कैप्टन वाइस कैप्टन आपकी इच्छा से रोटेट कीजिएगा। एक टीम में आप इन दोनों को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कीजिएगा अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो, क्योंकि इन दोनों के पॉइंट देने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा होते हैं, क्योंकि बल्लेबाज तो कभी भी आउट हो सकता है, ऑलराउंडर कहीं ना कहीं पॉइंट जरूर देकर जाता है। अब नंबर पाँच की मैं बात करूँ तो नंबर पाँच का कॉम्बिनेशन आप देख लीजिए। उससे पहले फ्रेंड्स फिर से याद दिला दूँ, फैन टू प्ले ऐप जरूर से डाउनलोड कीजिएगा, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी इस ऐप की, और टेलीग्राम की लिंक भी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। टेलीग्राम बहुत ज़्यादा जरूरी है, एक लाख रुपए तक के गिव अवे रोजाना टेलीग्राम पर चल रहे हैं, बिल्कुल फ्री में खेलने को आपको मिल रहा है टेलीग्राम पर, इस बात को ध्यान रखना है।
नंबर पाँच का जो मेरा कॉम्बिनेशन है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा, बिल्कुल हटके कॉम्बिनेशन है। नोरकिया को मैंने लिया है, मुस्तफिजुर रहमान को मैंने लिया है, खलील अहमद को मैंने लिया है, कुलदीप यादव चारों ही विकेट टेकिंग गेंदबाज। फिर मैंने पृथ्वी शॉ, डेविड वार्नर और ऋषभ पंत तीनों ही मेन बल्लेबाजों को लिया है। फिर इवन लुइस, क्विंटन डिकॉक को केएल राहुल। अब इस टीम में आपको क्या करना है, एक कॉम्बिनेशन आप ये बना सकते हो, उसमें आप लोकेश राहुल और क्विंटन डिकॉक दोनों को आप ड्रॉप कर दीजिए। इन दोनों की जगह एक तो आ जाएंगे मनीष पांडे और दूसरे आ जाएंगे कुणाल पंड्या। इस तरह से आप चेंजेस कर सकते हो, या फिर आप चाहें तो दो गेंदबाज नोरकिया और मुस्तफिजुर रहमान बढ़ा सकते हो, तो एक अच्छा कॉम्बिनेशन आपका बन जाएगा। क्योंकि हो सकता है कि लोकेश राहुल, अगर आप भरोसा नहीं कर रहे हो, आप ये मानकर चल रहे हो लोकेश राहुल और क्विंटन डिकॉक भी जल्दी आउट हो जाएंगे, तो आप एक दो गेंदबाज लीजिए, क्योंकि आज के मैच में गेंदबाजी बहुत ज़्यादा मजबूत है दोनों टीमों की, तो एक कॉम्बिनेशन आपका वो भी बन जाएगा जो कि नंबर सिक्स का कॉम्बिनेशन होगा। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, कमेंट करके जरूर बताइए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो टेलीग्राम है मनी गुरुजी के नाम से, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, टेलीग्राम जरूर से फॉलो कर लीजिएगा। Thank you very much.